अगर आप भी डाइट में हैं और फिर भी आपका पिज़्ज़ा खाने का मन कर रहा है तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी मूंग दाल का पिज़्ज़ा। और इसे आज हम बिना ओवन के कढ़ाई के अंदर ही बना के तैयार करेंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ली है आधा कप भिगी हुई मूंग की दाल। ये बिना पॉलिश की दाल है। वैसे पॉलिश की दाल होती है, उसमें तेल लगा के छोड़ दिया जाता है ताकि वो लंबे समय तक चले। तो यहाँ पे मैंने बिना पॉलिश की दाल का इस्तेमाल किया है। इसे मैंने दो घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ दिया था। दो घंटे के बाद जो दाल है वो अच्छे से भिग चुकी है और इसका सारा पानी मैंने हटा दिया है। पानी हटाने के बाद में इसे हम मिक्सी के जार के अंदर निकाल देंगे और फिर बाइंडिंग के लिए हम इसके अंदर डाल देंगे यहाँ पे एक चम्मच यहाँ पे बेसन। वैसे आप बेसन की जगह चने की दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चने की दाल को आप भिगो कर छोड़ दें, फिर आप इसका इस्तेमाल करें। थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी डालेंगे और इस तरीके से हम इसका गाढ़ा बैटर हमें बना के तैयार कर लेना है। तो एक साथ हमें पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा थोड़ा करके हम इसके अंदर पानी डालेंगे और गाढ़ा बैटर हमें इसका बना के तैयार कर लेंगे। बैटर आप देख सकते हैं। फिर हम इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच यहाँ पे हम हल्दी पाउडर डालेंगे। बस कलर के लिए हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। इसे हमें अच्छे से मिला लेना है और फिर हम इसके अंदर डाल देंगे यहाँ पे आधी चम्मच यहाँ पे इनो। थोड़ा सा हम इसके ऊपर पानी डालेंगे और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। वैसे आप इनो की जगह यहाँ पे बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हमने अच्छे से मिला लिया है और फिर हमें करना क्या है कि हमें एक पैन या फिर कोई भी एक कढ़ाई लेनी है और उसके ऊपर यहाँ पे हमें ना थोड़ा सा यहाँ पे तेल लगा देना है, यानी कि ये जो नाश्ता हम जो पिज़्ज़ा बना रहे हैं यहाँ पे बिना तेल के ही बना के हम तैयार करेंगे। बस हल्का सा हमें इसके ऊपर तेल लगाना है और जो सारा बैटर है हम इसके ऊपर डाल देंगे और चम्मच से बिल्कुल हल्के हाथ से हमें इसको फैलाना है। और गैस की फ्लेम को यहाँ पे मैंने बिल्कुल मीडियम रखा है। और फिर इसे हमें ना ढक कर लगभग दो मिनट के लिए छोड़ देना है गैस की मीडियम फ्लेम पे। दो मिनट के बाद में हम इसका ढक्कन हटाएँगे और इसे हमें ना पलट देना है। और अब पलटने के बाद में आप इसका कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। तो फिर हम इसके ऊपर लगा देंगे यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे दो चम्मच यहाँ पे मैंने पिज़्ज़ा सॉस ली है और दो ही चम्मच यहाँ पे मैंने टमाटो सॉस का इस्तेमाल किया है। वैसे आप चाहें तो इसकी जगह यहाँ पे मेयोनीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर शेजवान चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हमें चारों तरफ अच्छे से फैला देना है और फिर हम इसके ऊपर डाल देंगे यहाँ पे मोज़रेला चीज़ और साथ ही मैं डाल रही हूँ यहाँ पे ग्रेट किया हुआ यहाँ पे पनीर। पनीर से जो पिज़्ज़ा है वो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनता है। फिर उसके ऊपर डालेंगे हम यहाँ पे खूब सारी सब्जियाँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और पनीर क्यूब्स का इस्तेमाल किया है। अब वैसे आप चाहें तो इसकी जगह और भी सब्जियों का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अगर दोस्तों आज की रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। वैसे तो मैंने और भी बहुत सारी हेल्दी नाश्ते की रेसिपी मेरे पेज पे मैंने अपलोड कर रखी है, वहाँ जाके आप उनको चेक कर सकते हैं। फिर हम इसके ऊपर डाल देंगे यहाँ पे खूब सारी मोज़रेला चीज़ और साथ में हम इसके ऊपर डाल देंगे यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे चिली फ्लेक्स और ओरिगेनो। अब इसे हमें ना ढक कर चीज़ मेल्ट होने तक हमें इसको छोड़ देना है।
जब चीज़ मेल्ट हो जाएगी तो हम इसका ढक्कन हटाएँगे और अब ये देखिए हमारा बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी मूंग दाल का जो पिज़्ज़ा है वो बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो इसे हम कट कर लेंगे। अब आप इसे गरम गरम सर्व करें। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी हमारा पिज़्ज़ा है वो बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। और इसे बनाने में है ना बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और फटाफट से बनके तैयार हो जाता है। एक बार आप इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। और आज की आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसी नई और हेल्दी रेसिपी के साथ में।